चलिए जानते हैं आज साम की हिमाचल परदेश के सभी जिल्लों की सिलेक्टेट काम की बड़ी खवरों को पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए क्या हिमाचल में टुटेगा रिवाज मिसन रिपीट पर बीजेपी चुना परवंदन समीती की आहम बैठक आज जे हिमाचल परदेश बिदान सभा चुनाप के लिए मद्दान परिक्रिया पूरी हो चुकी है कॉंग्रेस बिजेपी दोनों ही अपनी अपनी जीत कर दावा कर रहे हैं इस वीडिज हिमाचल बिजेपी चुना परवंदन समीती की बैठक होने जा रही है यह बैठक जीला सोलन के परवाणू के निजी होटल में सुबह साड़े दस बजे शुरू होगी बैठक में बिजेपी के आलानेता जुटकर यह आकलन करने की कोशिस करेंगे की क्या बिजेपी रिवाज बदल कर मिसन रिपीट करने जा रही है या नहीं ओपियस पर पंजाब नेकी जल्दबाजी और पेंसन पर इस्कीम और प्रोसीजर अभी तक जारी नहीं जिए पंजाब सरकार ने अपनी केबिनेट में और पेंसन को लेकर फैसला ले लिया है वर्तमार में पंजाब में 1,75,000 करमचारी नियू पेंसन इसकीम के तहत है जिनने अब और पेंसन में बदला जाएगा पंजाब सरकार की और से जारी की गई नोटिफिकेशन में सिर्फ यह कहा गया है कि सभी एनपियस करमचारी अब और पेंसन के दाइरे में आएंगे लेकिन इसकीम और प्रोसीजर बाद में नोटिफाई होंगे हिमाचल के लाल चावल की दिल्ली में डिमांड अंतराष्टी वेपार मेले में खुब हो रही खरिकदारी जे दिल्ली के प्रगती मदान में भारती अंतराष्टी वेपार मेले 2022 शुरू हो गया है वेपार मेले में हिमाचल के उद्योग विभाग की और से लगाई गई परदस्नी आकरसन का केंदर बनी हुई है इस मेले में उद्योग विभाग हिमाचल को परतिनिदिद्व कर रहा है वहीं हिमाचल के लाल चावल की दिल्ली में इस बार डिमांड काफी बढ़ गई है इसमें वुलन, खादी और और और्गेनिक उत्पादों की परदस्नी लगाई गई है जिसमें हाथों से बनी सॉल, टोपी और गर्म कपड़े सामिले इसके अलाबा अचार, चटनी, लाल चावल की सहीद, अनि और्गेनिक प्रोडेक्ट्स लगाए गए है उना में बंदे भाट ट्रेन पर बरसाई पत्थर, परवासी बच्चों ने किया पत्थराओ, रेलवे फुलिष ने परिजनों को दी चेतावनी जे उना मुख्याले के साथ लगते, अजनोली में परवासी बच्चों ने बंदे भाट ट्रेन पर पत्थराओ किया है रेलवे फुलिष ने परवासी बच्चों को काबू कर उनके अभिबावकों को पुष्टाच के लिए बुलाया जे परवासी बच्चों के माता पिता ने माफी मांगी और आगे से बच्चों द्वारा ऐसी गलती नों करने की बात कही है परदेश में इस साल दस महिने में सड़क दुर घटनाओं का गराब 2,000 पर 866 ने गवाई जान जे परदेश में सड़क दुर घटनाओं का आकड़ा अबढ़ता जा रहा है इस साल दस महा में सड़क हाथसों का गराब 2,000 के पार पहुँच चुका है जिसमें 800 से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है और घायलों का आकड़ा 3,000 के पार पहुँच गया है NHM में भरती को मांगे अनुमती 1983 पतों पर भरती परिक्रिया पूरी जिनराष्ट स्वास्ति मिसन के इतहत समुदाइक स्वास्त अधिकारियों के 720 पतों से सहित स्टाफ नर्स फिमेल हेल्थ वर्कर और लेब टेक्निसियन के 983 पतों को भरने के लिए भरती परिक्रिया पूरी हो चुकी है वहीं NHM इन पतों पर भरती करवाने का काम अटल मेडिकल यूनिवर्सिटी नेर्चोक को दिया था आपको बता दे कि यूनिवर्सिटी द्वरा इन पतों को भरने के लिए परिशा करवा दी गई है साथी परिशा का परिणाम भी गोसित कर दिया गया है वहीं परिशा परिणाम के बाद मेरिट लिस्ट भी बन चुकी है अईसे में अब NHM इन पतों पर उतिरन उमिदबारों को नियुक्तियां परदान करना चाहता है लेकिन अचार संजिता के कारण नियुक्ती नहीं हो सकती है अईसे में राष्टे स्वास्त मिसन ने निर्वाचन आयोक से इस मामले की अनुमती के लिए पत्र लिखा है जोन में पेरासुट रिकाबरी सिस्टम का परिक्षन किया वही आपको पता देगे आई-एल-76 विमान से आस्मान में मोटार से पेरासुट दागा गया यह परिक्षन सफल रहा 5000 किलोग्राम वजन के पैलोट को सही तरीके से जमिन पर उतार दिया गया इसकी मदश से परिकर्मा के बाद अंत्रिक्ष यात्री कुरू मोडियूल से धर्ती पर लोट सकेंगी टेरर फंडिंग पर छात्र ग्रिपतार विदेश से ISI के जाल में फासा संगरूर का यूवग जे पंजाब की एक उनिवर्सिटी के चात्र को टेरर फंडिंग के आरोप में ग्रिपतार किया गया है आरोपीत मूल रुप से पंजाब के भवानी गड़ जिला संगरूर का रहने वाला है उसे इस्टेड स्पेसल ओपरेशन सेल ने ग्रिपतार किया है SSOC की टीम ने आरोपीत यूवग को सीक्रेट इन्फोर्मेशन पर चंडिगर से ग्रिपतार किया है आरोपी यूवग वीदेश में बैठे लखवीर सिंग, लंडा और लॉरेंस विश्णोई गेंग के सदस्य गौल्डी बराड का साथी है इसके अलावा वीदेश में बैठे आई, एस, आई में के गुर्गे स्टुडेंट के बैंक खाते में रुपईये भेज रहे थे वहीं आपको बता दे कि आरोपीत की गिर्पतारी उसके बैंक एकाउंट डिटेल के आधार पर हुई है एभियम की सिक्योर्टी जांची रूम की चेकिंग करने खुद फिल्ड में उतरे मुख्य चुनाबाधिकारी जहिमाचल पर्देस में मददान के बाद एभियम की सुरक्षा को लेकर खड़े सवालों के बीज मुख्य चुनाबाधिकारी खुद इस्ट्रॉंग रूम का जाजा लेने के लिए फिल्ड में उतर गया है इससे पहले जहां उन्होंने सिमला जिला इस्ट्रॉंग रूम दोरा किया था तो वहीं अब वह सिर्मोर जिला के दोरे पर है इसके बाद अन्य जिलों का दोरा भी किया जाएगा उनका कहना है कि परदेश में ABM कड़े पहरे में CCTV कैमरे से भी निगरानी की जा रही है परदेश में एक हफ्ते तक बारिस के असार नहीं सुबसाम बड़ी ठंड जह हिमाचल परदेश में 5 दिन तक मोसम सुस्क रहने के असार हैं इस से लोगों को ठंड से कुछ रहत मिलने की उमीद है मोसम बिज्ञान के अंदर सिमला के अनुसार परदेश में 25 नॉमबर तक मोसम सुस्क रहने की संभवना है हना कि 19 नॉमबर को उच परवर्तिय एक दो अस्तानों पर बारिस बरबारी की संभवना जताई गई थी लेकिन इस दोरान भी मोसम साब बना रहा है वही नॉमबर के पहले पकवाड़े में ही पहाड़ों पर कड़ाके की ठंड पढ़नी सुरू हो गई है हिमाचल के कई सहरों का तापमान जमाब बिंदू से भी नीचे गिर गया है कुछ सहरों का पारा पांच डिगरी तक लुड़क गया है सरदी बढ़ने और पीने के पाने की पाइपों के जमने से पहाड़ी लोगों को मुश्किल हो रही है इस ठंड का impact पड़ोसी राज्यों पर दिखने को लगेगा और फॉंडेशन की और से इस मध पर 25-30 लाक रुपए क खर्च किये जा रहे है वहीं आपको बता दे कि ग्रिन कुर्मेटरियम से परियावरन संदक्षन के परियासों को बल मिलेगा क्योंकि धुआ उत्रजन घटकर लगबग आधा हो जाएगा सिस्टम में करीब 100 फिट उंची चिमनी लगाई गई है जम्मू कस्मिर के आनतनाग में सुरक्षा बलों और आतंक्यों के बीच मुडबेड लसकर एताइबा का एक आतंकी धेरी जेक केंदर सासित परदेश जम्मू कस्मिर के आनतनाग जिल्ले में रहीवार को सुरक्षा बलों और आतंक्यों के बीच मुडबेड हो गई इस मुटबेड में सुरक्षाबलों ने लसकर ए ताइबा के एक हाइब्रिड आतंकी को मार गिराने में सफलता पाई है वही पुलिस ने बताया कि दक्षीन कस्मिर में बीज बहरा के चेकी दूदू इलाके में आतंकीों की मोजोत्की की सुचना के बाद गहराबंदी और तलासी अभ्यान के दुरान मोटबेड सुरू हुई है पुलिस ने ट्वीट कर बताया कि जब सुरक्षाबल तलासी अभ्यान के दुरान संदिगत अस्तान की और बढ़ रहे थे वहाँ छिपे हुए आतंकों ने गोली बारी सुरू कर दी इस दुरान सुरक्षाबलों के साथ ए लसकर के हाइब्रिट आतंक बादिस सज्जात तांतरे को गोली लगी उसे SDHB जवेहराद ले जाया गया जहांची किसों को ने उसे मिरित गोसित कर दिया हिमाचल के सिमला में ठंड से बचने के लिए कमरे में जलाई आग गैस लगने से दो यूवोकों की मौत साथ अस्पताल में भरती आपरेल में तीन दिन मनिकर्न में रुके थे आपताब और स्रदा गैस्ट हाओ संचालक ने बताये कैसे थे दोनों के हाओ हाओ जे सर्दावालकर और आपताप मनिकरने के गेस्ट हाउस में तीन दिन तक रुकिये थी दिल्ली पुलिस की टीम ने हिमाचल के मनिकरने पहुँचकर जाच की वह साक्ष जुटाई गेस्ट हाउस संचालक ने दोनों के हावभाव को लेकर पुलिस को बताया दोतों आज की संदार कवरों का सिर्शला इसमाप तो होता है गर जनकारी परसन आई हो तो वीडियो को लाइक सेर चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले झाल झाल